गेटरमैन कोच रिएक्शन में क्या होता है, बेंजीन से सीधा बेंजाल्डिहाइड आप बना लेते हो। ये फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन रिएक्शन का भाई है। NaHSO3 reaction जो है वो सारे aldehyde देते हैं और ketone में सिर्फ मिथाइल ketone देता है, ध्यान रखिएगा। तो जैसे मान लो मेरे पास ये aldehyde है और इसकी रिएक्शन मैं करवा रहा हूं NaHSO3 से, तो आप ऐसे तोड़ लो प्लस माइनस में और इसको ऐसे तोड़ लो प्लस माइनस में, तो ये बन जाएगा OH H और यहां आ जाएगा SO3Na। अगर रिडक्शन रिएक्शन की बात करूं तो कार्बोनाइल का रिडक्शन आप LAH वगैरह से तो करा ही चुके हो, LAH, SBH और H2 catalyst, pi bond तोड़ दो H और H से, तो एल्कोहल तक पहुंच जाते हो। तो method of preparation of only aldehyde, सिर्फ aldehyde बनाएंगे अपन। जैसे पहली रिएक्शन है रोजनमुंडे, रोजनमुंडे कार्बोनाइल की तो पूरी देख ली, रोजनमुंड रिडक्शन। कार्बोनाइल में जैसे ओजोनोलाइसिस हो गया, कुचेरोव रिएक्शन आपकी हो गई, ऑक्सीडेशन हो गया, ये सब कंप्लीट हो गई है, है ना। आइए जरा रोजनमुंड रिडक्शन में क्या होता है, एसिड क्लोराइड होता है ना, एसिड क्लोराइड की रिएक्शन H2 plus PdBSO4 के साथ होती है, बॉन्ड ब्रेक होता है H और H से, और BSO4 जो है वो पॉइजन की तरह काम करता है, आगे फर्दर रिडक्शन को रोकता है। अगर BSO4 नहीं होता तो CHO को फर्दर अल्कोहल तक ऑक्सीडाइज सॉरी रिड्यूस कर देते, अल्कोहल तक रिड्यूस कर देते। सेकंड रिएक्शन है स्टीफन्स रिडक्शन। अगर स्टीफन्स रिडक्शन की बात करें तो साइनाइड की रिएक्शन होती है SnCl2 HCl के साथ और फिर हम हाइड्रोलाइज करा देते हैं। तो कैसे होती है रिएक्शन, SnCl2 plus HCl आपको देता है SnCl4 plus hydrogen, और हाइड्रोजन से बॉन्ड ब्रेक होता है तो ये बनाता है इमीन, और इमीन का हाइड्रोलिसिस कराते हैं हम, ये दोनों बॉन्ड टूटते हैं, ये HH और ये OH OH से, और एक ही कार्बन पर दो OH पानी निकल के बना लेता है ये aldehyde, RCHO बनता है, ठीक है, RCHO और बनता है। एक रिएक्शन और होती है रिडक्शन वाली, DIBAL H, di isobutyl aluminium hydride, ये माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ये एस्टर को रिड्यूस कर देता है डाइबाल एच, बॉन्ड ब्रेक करता है एच और एच से। अच्छा, यहां पर आप इसके साथ, इसके अलावा डाइबाल एच यहां भी ले सकते हो, है ना, डाइबाल एच इसको भी रिड्यूस करता है और एस्टर को भी रिड्यूस करता है। तो एस्टर का एक बॉन्ड तोड़ दो, माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट है, एसिड डेरिवेटिव टाइप की रिएक्शन है ये, ठीक है। तो अगर एस्टर है या साइनाइड है, साइनाइड में भी आप स्टीफंस करा सकते हो, डाइबाल एच भी करा सकते हो। अगर ये लिया तो स्टीफंस कहलाएगा, डाइबाल एच में स्टीफंस नहीं कहलाएगा, लेकिन डाइबाल एच भी ले सकते हो। एस्टर का भी रिडक्शन कर सकते हो डाइबाल एच से, है ना। फोर्थ नंबर पर है side chain oxidation. Side chain oxidation में आप ये कर सकते हो, साइड चेन ऑक्सीडेशन में आप ये कर सकते हो कि अगर मैं इसकी दो बार एस एन टू करवा दूं तो सी एल टू सनलाइट में दो बार एस एन टू करके ये बना लेगा ऐसा, सॉरी एस एन टू नहीं, सॉरी सॉरी बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन दो बार, एस एन टू नहीं, बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन दो बार, बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन दो बार होगा और फिर एस एन टू कराऊं मैं एक्वस के ओ एच के साथ, तो एक ही कार्बन पर दो ओ एच और पानी निकल के सी एच ओ बन जाएगा। तो पहले यहां पर दो बार बेंजाइलिक सब्स्टिट्यूशन होगा, देन दो बार एस एन टू होगी, ठीक है। पांचवें नंबर पे मैं इटार्ड रिएक्शन ले सकता हूं। इटार्ड रिएक्शन क्या करेगा, C R O two C L two C S two then hydrolysis. तो पहले यहां पर chromium complex C R O two C L two, C R O two C L two, तो यहां पर क्रोमियम कॉम्प्लेक्स बनेगा C H O C R O H C L two whole twice, ये बनेगा। देन ये कॉम्प्लेक्स फिर हाइड्रोलाइज होकर दे देगा आपको, इसका हाइड्रोलिसिस कराएंगे, बॉन्ड टूटेगा एच ओ एच से और एक ही कार्बन पर दो ओ एच, ये आ जाएगा यहां पर सी एच ओ। इसके अलावा आप क्रोमिक एसिड के साथ एसिटिक एनहाइड्राइड ले लो, तो पहले ये डाई एसीटेट बना देगा OCOCH3, और डाई एसीटेट का हाइड्रोलिसिस जब आप कराओगे तो ये बॉन्ड टूटेगा OHOH और HH से, और एक ही कार्बन पर दो H पानी निकल जाएगा, CHO बना देगा। तो ये इंटरमीडिएट आपसे पूछ सकते हैं neet में। यहां पर क्रोमियम कॉम्प्लेक्स बनता है, यहां डाई बेंजाल डाई एसीटेट बनता है, ठीक है। अगली है सिक्स्थ नंबर पे, याद आ रहा है ना, ये सब रिकॉल हो रहा है, Gattermann Koch reaction. Gattermann Koch reaction, Gattermann Koch reaction में क्या होता है, बेंजीन से सीधा बेंजाल्डिहाइड आप बना लेते हो। ये फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन रिएक्शन का भाई है, या आप यहां पे CuCl भी ले सकते हो। तो ये आप इस तरीके से लिख लो, CO प्लस HCl मिला के HCOCl, ये माइनस ये प्लस। चलिए आगे चलते हैं, मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ सिर्फ ketone देख लेते हैं। एमओपी ऑफ ketone, सिर्फ ketone की method of preparation. Acid chloride की रिएक्शन डाई अल्काइल कैडमियम के साथ। डाई अल्काइल कैडमियम बनता है आरएमजीएक्स की रिएक्शन करा दो या आरएमजीसीएल की रिएक्शन करा दो CdCl2 के साथ, तो ये बनाएगा R डैश टू C D, और आर डैश यहां पर जोड़कर Cl को हटा दो आप, तो R C double bond R dash बन जाएगा। दूसरा आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ भी बना सकते हो, आरएमजीएक्स की बस एक बार रिएक्शन कराओ आरसीओसीएल के साथ, तो इससे भी आप खेल सकते हो। क्या ये अटैक करेगा, ये निकल जाएगा, R C double bond R dash. और फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन रिएक्शन भी करा सकते हो। फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन रिएक्शन में भी एरोमेटिक ketone आप बना सकते हो। ये इलेक्ट्रोफाइल मिलेगा और बेंजीन पर इस इलेक्ट्रोफाइल की रिएक्शन करवा दो, ठीक है।
तो डायल्काइल कैडमियम ले लो, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की एसिड क्लोराइड के साथ रिएक्शन करा दो, नाइट्राइल के साथ करा सकते हो, बिल्कुल सही। आप एसिड क्लोराइड करा रहे हो, बिल्कुल सही है। आप यहाँ पर नाइट्राइल भी ले सकते हो या कोई भी एसिड डेरिवेटिव ले सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर मैं यहाँ पर नाइट्राइल के साथ रिएक्शन कराऊं तो वो भी करा सकते हो। ये यहाँ अटैक करेगा, पाई बॉन्ड टूटेगा और फिर हाइड्रोलाइज होकर मैं डायरेक्टली ये बना सकता हूं, इमीन बना के, इमीन बना के। आप यहां एसिडिक एनहाइड्राइड भी ले सकते हो, ठीक। तो डिफरेंट टाइप की रिएक्शन आप यहां पे ले सकते हो, <clears throat> है ना। तो ये रिएक्शन है method of preparation of ketone only. अगर मैं प्रॉपर्टीज की बात करूं, प्रॉपर्टीज ऑफ कार्बोनाइल कंपाउंड, तो aldehyde ketone की कॉमन प्रॉपर्टीज हैं, जिसमें से पहली वाली है nucleophilic addition reaction. C double bond O पर कोई भी न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा तो पाई बॉन्ड टूटेगा, ओ माइनस बना, और इसको फिर आप प्रोटोनेट करवा दो ऐसा। अब इसमें अलग-अलग वेरिएशन होते हैं। पहली साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन। साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन में हम देखें तो इसकी रिएक्शन हम कराते हैं NaCN से और फिर पानी डाल दो, तो ओवरऑल HCN का एडिशन होता है इसमें, H plus और CN minus का। आप इसको ऐसे तोड़ लो और यहां HCN ऐसे तोड़ लो, O के साथ H जोड़ दो और यहां CN लगा दो, ये साइनोहाइड्रिन है। इसकी एक बढ़िया रिएक्शन होती है, साइनाइड का अगर हाइड्रोलिसिस कराओ, साइनाइड का हाइड्रोलिसिस कराओ तो साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से एसिड बनता है। ये बड़ा सीक्वेंस बड़ा फेमस है, देखो ऐसा, ये तीनों बॉन्ड तोड़ दो, H H H और यहां O H O H O H, तो अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड यहां बनाया करते हैं हम। तो ये बड़ा फेमस सीक्वेंस है। तो साइनाइड की अलग से लिख रहा हूं, साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से। अब देखो यहां दो टाइप के हाइड्रोलिसिस होते हैं। अगर क्वेश्चन में लिखा है पार्शियल हाइड्रोलिसिस तो हम सिर्फ दो ही बॉन्ड ब्रेक करते हैं और अमाइड पर रुक जाते हैं। अगर कंप्लीट है तो अमाइड फर्दर हाइड्रोलिसिस होकर एसिड बना देता है। या कुछ नहीं लिखा है एच थ्री ओ प्लस ही सिंपली दे दिया तो हम एसिड तक पहुंचते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से ये बनता है।
तो साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन होता है और उसके बाद ये बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है हाइड्रोलिसिस वाली। सेकंड नंबर की रिएक्शन होती है NaHSO3 के साथ, और NaHSO3 रिएक्शन जो है वो सारे aldehyde देते हैं और ketone में सिर्फ मिथाइल ketone देता है, ध्यान रखिएगा मिथाइल ketone ये टेस्ट देता है, ये रिएक्शन देता है, क्रिस्टलाइन सॉलिड यहां पर बनता है, है ना। तो सारे aldehyde और मिथाइल ketone ये रिएक्शन देते हैं। तो जैसे मान लो मेरे पास ये aldehyde है और इसकी रिएक्शन मैं करवा रहा हूं NaHSO3 से, तो आप ऐसे तोड़ लो प्लस माइनस में और इसको ऐसे तोड़ लो प्लस माइनस में, तो ये बन जाएगा OH H और यहां आ जाएगा SO3Na। ये मिथाइल ketone स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से आगे की रिएक्शन नहीं देते हैं, है ना। अभिषेक कह रहे हैं RCONH2 की P4O10 डिहाइड्रेशन हो जाता है, साइनाइड बन जाता है, है ना। तो NaHSO3 वाली रिएक्शन ये है। थर्ड है रिएक्शन विद अल्कोहल। अगर मैं अल्कोहल के साथ रिएक्शन कराऊं तो यहां पर क्या रिएक्शंस होती हैं ध्यान से देखें। कार्बोनाइल ये हो गया मेरे पास, अल्कोहल की रिएक्शन एसिडिक मीडियम में होती है, तो आप इसको प्लस माइनस के फॉर्म में तोड़ लो ऐसे, ओ के साथ H लगा दो और O के साथ R लगा दो, इसका नाम होता है हेमी। अब हेमी में तुम्हें यहां पर एसिटल लिखना है या कीटल लिखना है, वो डिपेंड करता है कि यहां कार्बोनाइल क्या है। अगर aldehyde है तो एसिटल और अगर ketone है तो कीटल हम लिखा करेंगे। ये तब की बात है जब वन मोल लिया तुमने, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आप दो मोल आरओएच दिए जाते हैं, तो दो मोल आरओएच में आप सीधे-सीधे एसिडिक मीडियम में वाटर रिमूव कर दो और वाटर रिमूव करके आपको मिल जाएगा ऐसा OR और OR, है ना, ठीक है। अब इसका नाम हेमी नहीं होगा, या तो इसका नाम एसिटल होगा या इसका नाम कीटल होगा, या तो एसिटल होगा या इसका नाम कीटल होगा। एक रिएक्शन और है NH2Z के साथ, Z वेरी कराते जाओ, रिएक्शंस अलग-अलग आपकी होती जाएंगी, ठीक है। माइल्ड एसिडिक मीडियम में रिएक्शन होती है, आप क्या करो यहां से पानी निकाल दो तो C double bond N Z ये आ जाएगा। Z बदलते जाओ, मान लो तुम्हारा Z आ गया H, तो इसको बोल देते हैं इमीन। अगर Z तुम्हारा आ गया R तो इसको बोलते हैं सिप्स बेस।
है ना। अगर Z तुम्हारा आ गया OH तो इसका नाम है ऑक्साइम। अगर Z तुम्हारा आ गया NH2 तो हाइड्राजोन, है ना। अगर Z आ गया तुम्हारा NHCONH2 तो कार्बाजोन, सेमी कार्बाजोन, है ना। अगर Z तुम्हारा आ गया two four D N P H dinitrophenyl hydrazine तो फिनाइल हाइड्राजोन बन जाएगा, डाइनाइट्रो फिनाइल हाइड्राजोन। अलग अलग कलर के पीपीटी होते हैं इसमें, रॉय पीपीटी बनते हैं यहां पर, red orange yellow Roy PPT, ठीक है। अगर यहां आ गया PH NH NH2 phenyl hydrazine तो फिनाइल हाइड्राजोन बन जाएगा। तो वेरी करता है कि Z तुम्हारा क्या आ गया, ये बन गया फिनाइल हाइड्राजोन। तो बड़ी सिंपल सी रिएक्शन है इसकी, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, है ना। कैल्शियम सॉल्ट नहीं पढ़ना तुम्हें, और बताओ। सी एस सी थ्री निकालना होता है वैसे ही, लेकिन पढ़ना नहीं। सी एस सी थ्री निकाल लो जो तुम लिख रहे हो ना सरफराज जी, एसीटोन बन जाएगा आंसर, पढ़ना क्यों लेकिन, ठीक है। तो ये हो गया भाई साहब एन ए आर रिएक्शन, दूसरी वाली है ना प्रॉपर्टीज में, नहीं पहली वाली प्रॉपर्टी है। सेकंड प्रॉपर्टी इसकी है रिडक्शन रिएक्शन। अगर रिडक्शन रिएक्शन की बात करूं तो कार्बोनाइल का रिडक्शन आप एल ए एच वगैरह से तो करा ही चुके हो, एल ए एच, एस बी एच और H two catalyst, pi bond तोड़ दो एच और एच से, तो एल्कोहल तक पहुंच जाते हो। लेकिन अगर क्लेमेंसन रिडक्शन कराना है तो क्लेमेंसन रिडक्शन क्या करता है, कार्बोनाइल को ZnHg concentrated HCl acidic medium है, ये दोनों बॉन्ड तोड़ देते हैं हम एच एच से, तो सी डबल बॉन्डो को रिप्लेस कर देते हैं सी एच टू से, अल्केन बन जाता है। इसी का एक भाई है Wolff Kishner reduction. Wolff Kishner reduction, Wolff Kishner reduction में क्या होता है, सेम यही कहानी लेकिन बेसिक मीडियम में, N two H four K O H ethylene glycol है ना।
सेम यही कहानी लेकिन इसमें, लेकिन इसमें via formation of N two H four क्या करता है, हाइड्राजोन बनाता है, देन इसका रिडक्शन होता है फर्दर, है ना, बीच में ये बनता है, फिर उसके बाद रिड्यूस होकर ये बनाता है। ठीक है, क्लियर है। <clears throat> तो ये हो गई रिडक्शन रिएक्शन। थर्ड नंबर पे है दो नेम रिएक्शन, मतलब तीन पढ़ेंगे इसमें, एल्डोल, कैनिजारो और हैलोफॉर्म। एल्डोल कंडेंसेशन में क्या होता है, पहली बात तो रिक्वायरमेंट होनी चाहिए तुम्हारी, क्या रिक्वायरमेंट ये है कि भाई साहब अल्फा एच होना चाहिए, ठीक, और मीडियम जो होता है वो डाइल्यूट एल्कली होता है, NaOH, KOH वगैरह मिलेगा, है ना, dilute alkali, NaOH, KOH, BOH whole twice, COH whole twice, K2CO3, Na2CO3, ये सब आपको मिल सकते हैं, है ना। तो क्या होना है इसमें ध्यान से देखो, मान लीजिए मेरे पास है C S three C double bond O H, तो OH माइनस क्या करता है, यहां से H प्लस निकालता है, और H प्लस निकालेगा तो जो एनायन है वो रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है, और ये अपने ही दूसरे मॉलिक्यूल पर अटैक कर देगा और यहां न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन देगा, तो आपको मिलेगा O माइनस, यहां H और CH2 CHO, और सॉल्वेंट से ये डाइल्यूट मीडियम है, वहां से ये O नेगेटिव H प्लस ले लेगा, तो ये बना लेगा बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनाइल कंपाउंड। इसी ट्रेंड पे सारे कंपाउंड्स की मैकेनिज्म चला करती है, और इसकी अपन हीटिंग करा देते हैं बेसिक मीडियम में, हीटिंग में ये अल्फा और ये बीटा, अल्फा से H और बीटा से OH निकाल देता है, तो आपको मिलता है क्रोटोनएल्डिहाइड, क्रोटोनएल्डिहाइड। ठीक है, ये इसकी बेसिक मैकेनिज्म होती है एल्डोल कंडेंसेशन की। अगर आपको डायरेक्ट करना है क्वेश्चन, अगर आपको इसमें क्वेश्चन डायरेक्ट करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हो कि आप दो मोल लिख लो, जैसे मैं एसीटोन का डायरेक्ट करके बता रहा हूं, दो मोल एसीटोन की रिएक्शन करवाई जा रही है एल्डोल कंडेंसेशन, ठीक है, KOH डाइल्यूट में हीटिंग करा दी आपने, तो एक मोल को लिख लो ऐसे, देखना जरा ध्यान से, एक मोल को लिख लो ऐसे और दूसरे मोल के अल्फा के दोनों एच बाहर करके लिख लो और वाटर का रिमूवल कर दो यहां से, मैकेनिज्म पीछे बताई दी मैंने। तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, मैसिटाइल ऑक्साइड इसका नाम है, क्या नाम है इसका, मैसिटाइल ऑक्साइड।
ठीक है। अगर मान लो क्रॉस एल्डोल करानी है तो क्रॉस एल्डोल में क्या होगा, एक मॉलिक्यूल है जिसके पास अल्फा एच है, दूसरा वाला अल्फा एच हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, यहां फॉर्मेल्डिहाइड भी चल जाता है, अल्फा एच हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, लेकिन मैंने दोनों अल्फा एच वाले ले लिए। तो यहां पर ऐसा क्वेश्चन पूछते हैं कि बताओ टोटल प्रोडक्ट कितने बनेंगे। बना तो तुम ऐसे लोगे ही भाई, एक को लिखो सी डबल बॉन्ड हो, दूसरे के दोनों एच बाहर करके लिख लो, है ना। लेकिन यहां तुमसे टोटल प्रोडक्ट पूछेंगे तो इसका सी डबल बॉन्ड बना लो, इसका एच दोनों बाहर कर लो, या इसी का सी डबल बॉन्ड हो इसी के दोनों एच बाहर कर लो, या इसी के सी डबल बॉन्ड हो इसी के दोनों एच बाहर कर लो, या इसका सी डबल बॉन्ड हो इसके दोनों एच बाहर कर लो, यानी कि टोटल प्रोडक्ट आपके चार बन रहे होंगे। टोटल चार प्रोडक्ट बनेंगे ना। इसका सी डबल बॉन्ड बाहर किया, इसके दो एच बाहर किया, ऐसे यहां aldehyde कर दो, है ना। एक तो ये खुद ही हो गया, एक बार यहां aldehyde कर दिया, इधर aldehyde कर दो, इधर ketone कर दो। तो टोटल प्रोडक्ट अगर तुमसे पूछ लें, ठीक है, टोटल प्रोडक्ट अगर पूछ लें तो इस तरीके से आप आंसर कर सकते हो क्रॉस एल्डोल में। अगर तुमसे बोला इंट्रामोलिकुलर एल्डोल, तो इंट्रामोलिकुलर एल्डोल में आपको रिंग के स्टेबिलिटी से चलना है। रिंग स्टेबिलिटी, रिंग स्टेबिलिटी कैसे, छह मेंबर फिर पांच मेंबर फिर सात मेंबर, ये सोचना है। जैसे मान लीजिए ये लिखा है C H three C double bond O एक दो, ऐसा लिखा है, एक दो तीन चार पांच, ऐसा लिखा है। इसकी तुम्हें रिएक्शन करानी है किसके साथ, डाइल्यूट OH माइनस के साथ हीटिंग करानी है। तो पहली बात तो तुम्हें यह सोचना है कि सी डबल बॉन्ड किसका बनाऊं, जहां पर एनएआर वाली रिएक्शन हो, तो एनएआर वाली रिएक्शन यहां पर होगी। भाई ये ketone है, ये aldehyde है, aldehyde एनएआर अच्छी रिएक्शन देगा कंपैरिजन टू ketone. तो मैं इसको ऐसे लिख लूं, मैं इसको ऐसे लिख लूं और पानी निकाल दूं। मैं ये वाला लूंगा, क्यों, एक दो तीन चार पांच की रिंग बनेगी। अगर मैं यहां वाले अल्फा लेता तो एक दो तीन की रिंग बनती, तो ये वाला नहीं लेना, ये वाला लेना है। तो एक दो तीन चार पांच की रिंग बन गई, तो पांच की रिंग बना दो। मान लो ये कार्बन ये वाला है तो उसके पास वाला ये हो गया और यहां डबल लगा है ये, और क्रॉस वेरीफाई कर लो इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये beta, alpha beta unsaturated compound बनते हैं, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनाइल बनेगा, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनाइल बनेगा, <clears throat> alpha beta unsaturated carbonyl compound बनेगा, है ना। तो रिंग के साइज से चल लेना इंट्रामोलिकुलर में। फोर्थ नंबर पे रिएक्शन है कैनिजारो रिएक्शन।
कैनिजारो रिएक्शन में क्या होता है, मान लीजिए मेरे पास एक फॉर्मेल्डिहाइड है, ठीक, कंडीशन यहां पर यह होगी कि aldehyde जिनके पास does not have alpha H और कंडीशन है कॉन्सेंट्रेटेड KOH, लेकिन आप इस, इससे नहीं चलेंगे, इससे नहीं चलेंगे, आप इससे चलेंगे कि ऐसा कार्बोनाइल कंपाउंड जिसके पास अल्फा एच है वो एल्डोल देगा और ऐसी aldehyde जिसका अल्फा एच नहीं है वो कैनिजारो देगा। आप अल्फा एच से सोचना क्या होता है, OH माइनस रिएक्ट करेगा कैसे, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन करेगा, क्योंकि एसिड बेस तो हो नहीं पाएगी क्योंकि अल्फा एच है ही नहीं। तो सबसे पहले OH माइनस अटैक करेगा, यहां O नेगेटिव बनेगा और अब होगा यहां पर हाइड्राइड ट्रांसफर जो कि एक स्लो स्टेप होता है। तो लोन पेयर बॉन्ड पेयर में ये कार्बन पे अटैक करके इसको तोड़ देगा, तो H C double bond O, यहां OH है ना, और यहां आ जाएगा आपका OH, और ये क्या बना लेगा C H three O negative. अब C H three O negative यहां से H प्लस ले जाएगा तो ये बनाएगा एच सी ओ माइनस और C H three O H, proton transfer हो जाएगा। ऐसा क्यों होगा, क्योंकि ये एनायन रेजोनेंस स्टेबलाइज हो जाएगा, है ना। डायरेक्ट करना है तो कैसे करोगे, एक मोल का ऑक्सीडेशन और दूसरे का रिडक्शन करा दो, और जिसको ऑक्सीडाइज करा रहे हो उसका सॉल्ट बना देना। तो सी एच ओ को ऑक्सीडाइज करके सॉल्ट बना दोगे और दूसरे सी एच ओ को रिड्यूस करके अल्कोहल बना दोगे, ऐसा आ जाएगा। सिंपल है, एकदम सिंपल है। मान लो अगर आपको, मान लो अगर आपको एक P H C H O दे दिया और एक एच सी एच ओ दे दिया, ठीक है, तो ये आ गई आपकी क्रॉस कैनिजारो। तो क्रॉस कैनिजारो में पता क्या करना है, एक मॉलिक्यूल तुमको फॉर्मेल्डिहाइड ही देंगे, है ना। तो फॉर्मेल्डिहाइड की सबसे फास्ट एनएआर होती है, तो फॉर्मेल्डिहाइड क्या होगा, ऑक्सीडाइज, और रिएजेंट 50% KOH भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो CHO का ऑक्सीडेशन कराना है तो CO के, अगर एक का ऑक्सीडेशन तो दूसरे का क्या कराओगे, फिर रिडक्शन कराओगे तो PHCH2OH हो जाएगा, और एक मॉलिक्यूल क्रॉस कैनिजारो में फॉर्मेल्डिहाइड ही दिया जाएगा तुमको, ठीक है। ये डिटेल मैकेनिज्म है। Hydride transfer is the rate determining step in this reaction, है ना। कभी अगर पूछ लें तो, अगर सिंगल आ रहा है, डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहा है, तो एक का ऑक्सीडेशन एक का रिडक्शन कराओ, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन है। लेकिन क्रॉस कैनिजारो डिस्प्रोपोर्शनेशन नहीं है, क्रॉस कैनिजारो Redox Reaction है, ये भले ही डिस्प्रोपोर्शनेशन है, ठीक। अगर इंट्रा कैनिजारो कराएं, इंट्रा कहीं नहीं जा रहे हो, कहां जा रहे हो, कहीं नहीं जा रहे हो, है ना। तो इंट्रा कैनिजारो मान लो ग्लायोक्सल ले लिया तुमने, तो ग्लायोक्सल का 50% KOH करा के बताइए जरा क्या होगा। एक का ऑक्सीडेशन हो जाएगा और एक का रिडक्शन हो जाएगा। एक का ऑक्सीडेशन करा दो, एक का रिडक्शन करा दो, एक का ऑक्सीडेशन और एक का रिडक्शन।
ठीक है, पांचवी रिएक्शन है हैलोफॉर्म टेस्ट। हैलोफॉर्म टेस्ट की अगर हम बात करें तो ऐसे कार्बोनाइल कंपाउंड जिनके पास मिथाइल कीटोनिक ग्रुप होता है या 2 डिग्री में भी ऐसे मिल सकते हैं। अगर मान लो ऐसा कंपाउंड मिल गया जिसमें 2 डिग्री अल्कोहल हो और इकलौता 1 डिग्री अल्कोहल ये टेस्ट देता है C H three C H two O H. ये वाले तो ऑक्सीडाइज होकर देने लगते हैं, क्यों? हेलोजन माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी होते हैं, तो ये तो ऑक्सीडाइज होकर आगे फर्दर रिएक्शन कर देंगे। ठीक है, जैसे मेरे पास है R C double bond O C H three, इसकी रिएक्शन करानी है। हैलोफॉर्म में क्या होता है, X two plus, X two plus N A O H या के ओ एच होता है। ठीक है, तो क्या होता है, सबसे पहले ओ एच माइनस यहां से तीन एच निकालेगा और तीन एक्स यहां आ जाएंगे, तीन एक्स यहां आ जाएंगे, तो पहले हेलोजिनेशन स्टेप हो जाता है, देन अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस हो जाता है। मान लो के ओ एच है तो ये बॉन्ड तोड़ देगा, इधर एच और इधर ओके कर दो, तो बन जाएगा R cook plus C H X three, है ना, और C H x three haloform कहलाता है, इसलिए इस रिएक्शन का नाम हैलोफॉर्म है। और अगर आयोडोफॉर्म टेस्ट नाम दिया जा रहा है, इसका मतलब सी एच आई थ्री जो है वो येलो पीपीटी होता है, इस वजह से उसका नाम आयोडोफॉर्म टेस्ट है। सिमिलर रिएक्शन ये भी देंगे, पहले ऑक्सीडाइज हो जाएगा फिर वही वही ट्रेंड फॉलो करेंगे। तो मिथाइल वाले सारे एच हटाकर क्या लगा देंगे, एक्स, देन उसका हाइड्रोलिसिस करा देंगे। ठीक है, बहुत सारे जुड़े हुए आज यार। <laughs> अच्छा, रात में पढ़ने में मजा तो बहुत आता है, क्यों? चलो भाई, और कोई कार्बोनाइल की रिएक्शन आपको नजर आ रही हो तो बता दो, और कोई कार्बोनाइल की रिएक्शन आपको ऐसा लग रहा हो? हम्म, अच्छा टेस्ट बता दूं, चलो फेलिंग और वो टेस्ट बता देते हैं। चलो 6 नंबर पे लिख लो, टॉलेंस और फेलिंग टेस्ट। टॉलेंस टेस्ट एक बार क्रॉस वेरीफाई कर लेना, कोई रिएक्शन छूटे तो तुरंत बता देना। और फेलिंग टेस्ट, टॉलेंस टेस्ट में क्या होता है भाई साहब, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट होता है, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट होता है, सीएचओ ग्रुप को ऑक्सीडाइज कर देता है ये, और सिल्वर प्लस से जीरो में आ जाता है और टेस्ट ट्यूब पर डिपोजिशन, व्हाइट डिपोजिशन हो जाती है, इसलिए सिल्वर मिरर टेस्ट इसका नाम है, है ना।
तो ये हो गया आपका टेस्ट। ये कौन देता है ये पता होना चाहिए। एलिफेटिक aldehyde ये टेस्ट देते हैं, एरोमेटिक aldehyde ये टेस्ट देते हैं, ketone ये टेस्ट नहीं देता। फेहलिंग की बात करें तो इसमें दो सॉल्यूशन होते हैं, एक होता है फेहलिंग ए और एक होता है फेहलिंग बी। फेहलिंग ए होता है एक्वस कॉपर सल्फेट और फेहलिंग बी होता है नाक्ट, रोचल सॉल्ट इसको बोलते हैं, Rochelle salt. Sodium potassium tartrate इसका नाम है, सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट इसका नाम है। तो क्या होता है, CHO जो है वो ऑक्सीडाइज हो जाता है CO माइनस में, और Cu2 प्लस जो है कॉपर सल्फेट का वो Cu2O में रिड्यूस हो जाता है। रेड ब्राउन या रेडिश ब्राउन पीपीटी होता है ये। एलिफेटिक aldehyde ये टेस्ट देते हैं, एरोमेटिक aldehyde ये टेस्ट नहीं देते, और ketone ये टेस्ट नहीं देता। ठीक है, पॉपअप्स रूल <laughs> ठीक है, आओ पॉपअप्स रूल पढ़ लेते हैं। आठवें नंबर पे पॉपअप्स रूल क्या कहता है? पॉपअप्स रूल ये कहता है कि अगर ketone, अगर ketone तुम्हें दे रखा है, जैसे मान लो ये ketone है, अगर ketone तुम्हें दे रखा है और उसकी रिएक्शन तुम करा रहे हो हॉट के एम एन ओ फोर के साथ ऑक्सीडेशन करवा रहे हो, तो सी डबल बॉन्डो कहां जाएगा? स्मॉलर पार्ट के साथ। तो सी डबल बॉन्डो स्मॉलर अल्काइल, जैसे एक कार्बन है ये दो कार्बन है, तो सी डबल बॉन्डो इसके साथ भेज दो। इसके साथ भेजोगे तो ओ एच ओ एच से बॉन्ड तोड़ दो, यहां तो एसिड बन गया और ये अल्कोहल बन गया, अल्कोहल को फर्दर ऑक्सीडाइज कर दो एसिड में, तो दो मोल एसिटिक एसिड बन जाएगा। स्मॉलर अल्काइल ग्रुप के साथ आपको इसको भेजने का है, स्मॉलर अल्काइल के साथ आपको इसको भेजना है। बेनेडिक्ट टेस्ट में ज्यादा कुछ अंतर नहीं है, sodium potassium tartrate Rochelle salt की जगह आप सोडियम सिट्रेट ले लो, पूरा का पूरा सेम है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, मेरे ख्याल से हो गई काम की चीज आपके। carboxylic acid की रिएक्शंस में तुम ऑक्सीडेशन वाला तो पढ़ ही चुके हो, वन डिग्री अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से बना लेते हो, CO2 से बना लेते हो, एक एक बार लिखना चाहो तो लिख लो। स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में carboxylic acid अगर बनाना है तो आप स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से carboxylic acid बना सकते हो, सोआ, ठीक है, ये बन जाएगा। और अगर आरएमजीएक्स की CO2 के साथ रिएक्शन करा दो फॉलोड बाय एसिडिफिकेशन, तो भी एसिड बन जाता है। ठीक है, इसमें जो काम की है एक वो वाली है अपनी अल्काइलेटेड बेंजीन। अगर अल्काइलेटेड बेंजीन आपके पास है तो अल्कलाइन या KMnO4 KOH के साथ, KMnO4 KOH के साथ हीट करा के फिर एसिडिफाई करवा लो। तो बस ये चेक करना है कि अल्काइलेटेड बेंजीन में एटलीस्ट वन बेंजाइलिक एच होना चाहिए, तो सारा का सारा ग्रुप जो है वो ऑक्सीडाइज होकर PHCOH बना लेगा, है ना, ठीक है। और यहाँ स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में पहले अल्कलाइन KMnO4 लेकर ऑक्सीडाइज करा दो, जोन्स रिएजेंट से खेल सकते हो आप, है ना, ठीक है। साइनाइड का हाइड्रोलिसिस करा दो कंप्लीट, बिल्कुल सही बात है। अमाइड का हाइड्रोलिसिस करा दो। <clears throat> तो अल्काइलेटेड बेंजीन में आपके पास एटलीस्ट वन बेंजाइलिक एच होना चाहिए, पूरा का पूरा ऑक्सीडाइज हो जाएगा। चलो चार नंबर पे कुछ हाइड्रोलिसिस रिएक्शन एक बार लिख लेते हैं। अगर हाइड्रोलाइसिस करवा रहे हो तो साइनाइड के हाइड्रोलाइसिस से एसिड बन जाएगा आपका, ठीक। या कोई भी एसिड डेरिवेटिव आप ले रहे हो, कोई भी एसिड डेरिवेटिव ले लो, हाइड्रोलिसिस रिएक्शन कॉमन है उसकी, एच ओ एच, तो R C O H plus Z H common है। अमाइड हो जाए, अमीन हो जाए, सॉरी अमाइड हो जाए, एसिड क्लोराइड हो जाए, सारे का सारा। एक कह रहा है सर सेपोनिफिकेशन, ये लो बता देता हूं। एस्टर अगर है तुम्हारे पास एस्टर, तो अगर एस्टर की रिएक्शन तुम करा रहे हो, हाइड्रोलिसिस करा रहे हो, तो सेम इसी ट्रेंड पे चलेगा। बॉन्ड तोड़ा यहां एच यहां ओ एच, तो क्या बन गया R C O H plus R dash O H. लेकिन अगर तुम सेपोनिफिकेशन कराना चाहते हो, मतलब अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर कराना चाहते हो, तो मान लो तुम्हारे पास NaOH है, तो तुम ये बॉन्ड तोड़ दोगे, यहां H और यहां पर ONA कर दो, और फिर इसको बाद में एसिडिफाई करा लो, RCONA बन जाएगा प्लस आर डैश ओ एच बन जाएगा। Alkaline hydrolysis of ester is called saponification. अगर मैं प्रॉपर्टीज की बात करूं तो पहली हो गई आपकी एसिड की रिएक्शन करा दो आप, डिहाइड्रेशन, P2O5 ले लो या कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 ले लो। तो क्या करोगे आप, दो मोल लेकर पानी निकाल दोगे तो एनहाइड्राइड बन जाएगा। देखो इसके दो मोल ले लो ऐसे, RCOH और RCOOH, पानी निकाल दो। सेकंड रिएक्शन है H B Z reaction, yes ये वाली इंपॉर्टेंट है, एच बी जेड रिएक्शन। इसकी इसकी रिक्वायरमेंट ये है कि अल्फा एच होना चाहिए, ठीक है, अल्फा एच चाहिए आपको इसमें, और रेड फॉस्फोरस बी आर टू या एक्स टू, देन पानी। तो यहां क्या करो, अल्फा से एच हटाकर एक्स लगा दो, अल्फा से एच हटाकर एक्स लगा दो, ठीक है, अल्फा से एच हटाकर एक्स लगा देंगे, ठीक। तो carboxylic acid की प्रॉपर्टीज में एक हो गई, और बाकी तो पढ़ रखी है यार। जैसे आप मान लो आपको कराना है डीकार्बोक्सिलेशन, तो P H C O H का डीकार्बोक्सिलेशन करा दो, है ना। जैसे N A H C O heating कराना, बेंजीन बन जाएगा। यहां पर एक रिड्यूसिंग एजेंट जरूर ध्यान रखना कि अगर तुम्हें सिर्फ एसिड को रिड्यूस करना है तो बी टू एच सिक्स एक रिड्यूसिंग एजेंट होता है यहां पर, ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन इसकी ये वाली है ना। तो एसिड से अल्कोहल बनाना है तो तुम्हारा एल ए एच तो बना ही लेता है, बी टू एच सिक्स भी बना लेता है। और बी टू एच सिक्स की खास बात यह है कि सिर्फ एसिड को रिड्यूस करता है और एल ए एच तो बहुत सारों को रिड्यूस करता है, है ना। पांचवी रिएक्शन देख लो, अमोनिया के साथ, ठीक है, एसिड की रिएक्शन अगर तुम कराओगे अमोनिया के साथ तो पहले क्या होगा, अमोनिया इसके साथ सॉल्ट बना लेगा, R C double bond O minus N H four plus, और फिर आप क्या करोगे, हीट करा दोगे तो पानी निकल जाएगा, तो अमोनिया के साथ हीटिंग पर यह अमाइड दे देगा। एक बच्चा कहता सर अमाइड का अगर डिहाइड्रेशन कराएं तो पी टू ओ फाइव ले लो तो ये पानी निकाल के साइनाइड बना देता है, अगर अमाइड का डिहाइड्रेशन कराएं तो साइनाइड बन जाता है, एक बच्चे ने पूछा भी था, ठीक है। हीटिंग इफेक्ट नहीं करना, छोड़ दो, हीटिंग इफेक्ट छोड़ दो, हीटिंग इफेक्ट छोड़ दो, बात सीमेन रिएक्शन छोड़ दो, है ना। अब ऐसे बोलो तो सर ईएसआर बता दो, अब ईएसआर में क्या है यार, लो अगर तुम्हें इसका ईएसआर कराना है, मान लो कोई इलेक्ट्रोफाइल इसके पास आया तो ये माइनस एम मेटा डायरेक्टर है, जैसे बेंजेल्डिहाइड का अभी मैंने बताया था कि जो माइनस एम होते हैं वो कहां ले जाते हैं, वो कहां ले जाते हैं, मेटा पे ले जाते हैं इलेक्ट्रोफाइल को। मान लो नाइट्रेशन वगैरह ही तुम करवा रहे हो तो ऐसी ऐसी हरकतें ना करो यार भाई। कह रहे हैं सर इसकी एस ओ सी एल टू वाली रिएक्शन, पी सी एल फाइव वाली रिएक्शन, पी सी एल थ्री वाली रिएक्शन, अब ये भी मतलब ऐसे करोगे मतलब हैं, तो सारा का सारा ओ एच हटा के सी एल लगा देगा, ठीक है। एक कह रहा सर हीटिंग इफेक्ट एक तो बता दो, चलो एक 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 लिखना तो लिख लो। बीटा कीटो एसिड ये थोड़ा इंपॉर्टेंट भी होता है, लेकिन मतलब ठीक है, बीटा कीटो एसिड आपकी इच्छा है लिखना चाहो तो।
बीटा कीटो एसिड को जब हीट करते हैं ना तो CO2 निकल जाती है, तो R C double bond O C H three, beta keto acid में CO2 निकल जाती है।